UFC 308 इस साल का one of the best cards में से एक है, जहां पर ओवरऑल अगर हम इस कार्ड को देखें तो मेन कार्ड तो है ही, बट प्रीलिम कार्ड भी काफी अच्छा है, जिधर टोटल इस कार्ड में सिक्स अनडिफीटेड फाइटर्स फाइट कर रहे हैं, जिसमें चार तो मेन कार्ड से ही हैं। अब बेशक इस कार्ड से तीन चार फाइट्स कैंसिल हो चुकी हैं, जहां पर मेन कार्ड से सीरिल गान और अलेक्जेंडर वॉल्कॉफ की फाइट भी कैंसिल है, बट फिर भी अगर तुम नोटिस करोगे तो इस कार्ड को ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ा है, क्योंकि ओवरऑल ये कार्ड काफी सॉलिड है। अब प्रीलिम कार्ड की जो मैक्सिमम फाइट्स है वहां पर बहुत सारे प्रोस्पेक्ट्स हैं, यानी कि अपकमिंग फाइटर्स जो बहुत सॉलिड लग रहे हैं, बट ऑल्सो यहां पर जेफ नील और रफाइल डोस आंजोस की भी फाइट होने वाली है। वेयर मेन कार्ड की बात करें तो पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है कि ये पूरा मेन कार्ड बहुत ही ज्यादा क्लोज रहने वाला है, जिधर जो बेटिंग लाइन में बिग अंडरडॉग्स भी हैं वो भी फाइट को विन कर सकते हैं, और who knows may be हमें इस कार्ड में बहुत सारे अपसेट्स और जो अनडिफीटेड फाइटर्स हैं वो भी हमें डिफीट होते हुए दिखें। अब CHAPTERS को मैंने ऐड कर दिया है ताकि पर्टिकुलर फाइट के बारे में तुम डायरेक्टली देख सको। और अब प्रिडिक्शन वीडियो को स्टार्ट करते हैं मेन कार्ड की ओपनर फाइट से, जहां पर ये फाइट है मिडिल वेट डिवीजन की और यहां पर फाइट होगी undefeated Sharabutdin Magomedov versus Armen Petrosyan के बीच में। अब ये फाइट शारा बुलेट के लिए एक रियल स्टेप अप फाइट है, क्योंकि यहां पर फाइट बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग बन सकती है अगर अरमन पेट्रोशियन डिसाइड करता है कि वो स्टार्टिंग से ही शारा के साथ रेसलिंग करे। इस फाइट में हमें फाइनली देखने को मिल सकता है कि क्या शारा बुलेट ने अपने टेक डाउन डिफेंस को इंप्रूव किया है, क्योंकि अगर तो उसने टेक डाउन डिफेंस को इंप्रूव कर लिया है तो मुझे लगता है कि वो फाइट को विन करेगा। बट अगर उसका टेक डाउन डिफेंस वीक हुआ और अरमन पेट्रोशियन का गेम प्लान रहा कि वो पूरी फाइट को ग्राउंड में होल्ड करके रखेगा, तो शारा का 14-0 14-1 भी बन सकता है। जहां पर स्ट्राइकिंग की बात करें तो I think so Shara Bullet की स्ट्राइकिंग काफी बेटर है पेट्रोशियन से, स्पेशली जब किक्स की बात आती है, क्योंकि शारा बुलेट अपने पंचेस से ज्यादा किक्स को थ्रो करता है और जो उसकी साइड किक्स हैं वो उसके जैब की तरह लैंड होती हैं। अगर ये फाइट स्टैंडिंग रही और शारा बुलेट अपने मोमेंटम को गेन कर लेता है तो फिर वो अरमन पेट्रोशियन को बीट करने वाला है, क्योंकि अरमन पेट्रोशियन एक ज्यादा एग्रेसिव फाइटर नहीं है। और ये चीज हम लास्ट कुछ फाइट्स में शारा की देख चुके हैं कि जितने भी उसके फाइटर्स हैं वो ज्यादा एग्रेसिव फाइटर्स नहीं थे, तो उनको शारा बुलेट ने कितना ज्यादा प्रेशर करके बीट कर दिया। तो इसीलिए इस फाइट में मेरी प्रिडिक्शन है Shara Magomedov to win by decision. I think so Shara Bullet इस फाइट को स्टैंडिंग रखेगा, जहां पर मे बी फर्स्ट राउंड में हो सकता है कि फाइट ग्राउंड में जाए, बट फिर उसके बाद शारा बुलेट की किकिंग आउटपुट निकल के आने वाली है और मुझे ऐसा लगता है कि अरमन पेट्रोशियन थोड़ा सा ब्रेक होने लग पड़ेगा, जहां पर क्योंकि शारा बुलेट के पास इतनी ज्यादा पंचिंग पावर नहीं है और वो भी लास्ट राउंड में थोड़ा सा गैस आउट होने लग पड़ता है, तो इसीलिए शारा की तरफ से फिनिश आना थोड़ा सा मुश्किल है और मैं पिक करने वाला हूं Shara Magomedov to win by unanimous decision. और अब moving on to the next fight, तो ये फाइट फेदरवेट डिवीजन की है, जहां पर अनडिफिटेड फाइटर lerone Murphy की फाइट होने वाली है Dan Ige के साथ। अब वैसे तो ये फाइट ज्यादा क्लोज नहीं बननी चाहिए थी, बट जिस वे से Dan Ige ने अपनी लास्ट फाइट की है डिएगो लोपेस के अगेंस्ट, उसको लेकर मुझे लगता है बहुत सारे लोग इन्फ्लुएंस हो चुके हैं, जहां पर अब क्योंकि Dan Ige शॉर्ट नोटिस में नहीं ले रहा है बल्कि एक प्रॉपर ट्रेनिंग कैंप करके lerone Murphy के साथ फाइट करने वाला है, तो बहुत सारे लोग ये मानने लग पड़े कि अगर डिएगो लोपेस के साथ Dan Ige ऐसा कर सकता है तो फिर वो lerone Murphy को भी बीट कर सकता है। बट टू बी ऑनेस्ट मुझे ऐसा लगता है कि lerone Murphy एक ओवरऑल बेटर फाइटर है, जहां पर वो ज्यादा फास्ट है, वो स्ट्राइकिंग में ज्यादा बेटर है एंड ऑल्सो उसे टेक डाउन्स भी करने आते हैं, तो वो बेसिकली एक ऑलराउंड फाइटर है। जहां पर दूसरी side for sure Dan Ige एक बहुत सॉलिड फाइटर है, वो बहुत ज्यादा मेंटली स्ट्रांग है, बट जब स्ट्राइकिंग की बात आती है तो Dan Ige ज्यादा आउटपुट को थ्रो नहीं करता है, बल्कि वो कभी कभार परफेक्ट टाइमिंग की वेट करता है अपने ओपोनेंट के ऊपर वो नॉकआउट पंच लैंड करने की, और दोनों के ही पास ये नॉकआउट पावर है। बट मुझे लगता है कि lerone Murphy के पास ज्यादा वेपन्स है, वो टेक डाउन भी कर सकता है, उसकी लेग किक्स बहुत ज्यादा शार्प है एंड वो ऑल्सो ज्यादा फास्ट है, तो इसीलिए इस फाइट में मेरी प्रिडिक्शन है Lerone Murphy to win by decision. और अब moving on to the next fight, तो यहां से बाकी सारी फाइट्स बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड बन जाती हैं। जिधर इस फाइट की बात करें तो ये फाइट है लाइट हैवी वेट डिवीजन की, जिधर Magomed Ankalaev फाइट करने वाला है अलेक्जेंडर रैकिच के साथ। अब जितना भी मैंने देखा है तो काफी लोग अलेक्जेंडर रैकिच को बहुत ही ज्यादा अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, जहां पर हर कोई डायरेक्टली बिलीव करने लग पड़ा है कि Magomed Ankalaev तो फाइट को विन ही कर लेगा, बट वो सारे लोग एक चीज भूल रहे हैं कि इंजरी से पहले अलेक्जेंडर रैकिच एक ह्यूज प्रोस्पेक्ट था और उसके बारे में बोला जाता था कि वो फ्यूचर में लाइट हैवी वेट डिवीजन का चैंपियन बनेगा। वो इस डिवीजन का one of the best technical fighters में से एक है, उसके पास फॉर श्योर वो नॉकआउट पावर है और जस्ट लाइक अंकलाएव उसे भी ग्रैपलिंग करना आती है, तो इसीलिए मेरी ओपिनियन में अलेक्जेंडर रैकिच को इतना ज्यादा अंडर एस्टिमेट करना गलत है। अब यहां पर स्टैंडिंग फाइट में एक चीज हम भूल नहीं सकते कि Magomed Ankalaev की जो वीकनेस है वो लेग किक्स हैं, और अलेक्जेंडर रैकिच को अगर हम देखें तो वो लेग किक्स बहुत ही अच्छी थ्रो करता है, जिधर लास्ट फाइट यिरी प्रोहास्का के अगेंस्ट भी हमने देखा था कि उसकी लेग किक्स बहुत ज्यादा पावरफुल थी, वो काफी अच्छे से लैंड हो रही थी, और अगर सेम रैकिच यहाँ पर अंकलाएव के साथ करने लग पड़ता है तो अंकलाएव भी हमें ब्रेक होता हुआ दिख सकता है। इसीलिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कि Magomed Ankalaev का लेग किक डिफेंस कितना बेटर है। बट रैकिच के बारे में ये सब बोलने के बाद जब प्रिडिक्शन की बात आती है तो मैं भी यहाँ पर Magomed Ankalaev को ही पिक करने वाला हूँ। अब मुझे लगता है कि ये फाइट बहुत ज्यादा क्लोज बन सकती है, जहां पर लास्ट फाइट में रैकिच बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग दिखा था, बट प्रॉब्लम यहाँ पर अलेक्जेंडर के साथ ये कि वो फाइट को स्टार्ट तो काफी अच्छा करता है, बट जैसे जैसे फाइट आगे बढ़ती रहती है तो वो थोड़ा सा ब्रेक होने लग पड़ता है। Magomed Ankalaev का ऑलरेडी विजन सेट है कि वो एलेक्स परेरा के साथ फाइट करना चाहता है और उस फाइट को लेने के लिए उसे इस फाइट को बहुत इंप्रेसिव वे से विन करना है। तो मुझे लगता है कि इस फाइट में Ankalaev एब्सोल्यूट प्रेशर के साथ आने वाला है। वो maybe early of the fight में ही अलेक्जेंडर रैकिच को ग्राउंड में लेके चले जाए, या who knows ये चीज प्रूव करने के लिए कि उसकी स्ट्राइकिंग भी बहुत इंसेन है तो वो अलेक्जेंडर रैकिच के साथ ओनली स्ट्राइकिंग करे।
अब ये चीज एक्चुअली में भी हो सकती है क्योंकि काफी लोगों को ये लगता है कि मैगोमेड अंकलाएव की ग्रैपलिंग बहुत सॉलिड है, बट अगर तुम उसकी फाइट को क्लोजली देखोगे तो वो ग्राउंड फाइट से ज्यादा स्ट्राइकिंग फाइट करता है। अब दोनों ही फाइटर्स बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग फाइटर हैं, फॉर श्योर दोनों के पास वो नॉकआउट पावर है, जहां पर स्ट्राइकिंग में अगर मैं देखूं तो मैं स्लाइट एज दूंगा अलेक्जेंडर रैकिच को, वेयरएज अगर ग्राउंड की बात करें तो ऑब्वियसली यहां पर मैं मैगोमेड अंकलाएव को ज्यादा बेटर बोलूंगा। और इसीलिए मुझे लग रहा है कि स्टार्टिंग ऑफ द फाइट से ही अंकलाएव अलेक्जेंडर रैकिच के साथ ग्रैपलिंग करने वाला है, उसे ट्राई करने वाला है ग्राउंड में लेके जाने की, क्योंकि अगर फर्स्ट राउंड मैगोमेड अंकलाएव ये कर लेता है तो फिर काफी चांसेस हैं कि सेकंड राउंड ऑनवर्ड्स हम अलेक्जेंडर रैकिच को थोड़ा सा ब्रेक होता हुआ देखें और फिर अल्टीमेटली फाइट को विन कर जाए। अब स्टार्टिंग ऑफ द फाइट में स्पीड भी अलेक्जेंडर रैकिच की बहुत बेटर होने वाली है, बट जो मैगोमेड अंकलाएव उसके ऊपर कांस्टेंट प्रेशर को डालने वाला है उससे मुझे लगता है कि अलेक्जेंडर रैकिच थोड़ा सा ब्रेक हो सकता है। और ये चीज मैं बता ही चुका हूं कि अगर फर्स्ट राउंड में अंकलाएव फाइट को ग्राउंड में लेके चले जाता है तो फिर ये ऑलमोस्ट कंफर्म रखो कि वो फाइट को विन करने वाला है। और इसीलिए इस फाइट में मेरी प्रिडिक्शन है Magomed Ankalaev to win by decision. और अब moving on to the next fight, तो ये फाइट 308 की को मेन इवेंट फाइट है, जहां पर ये फाइट मिडिल वेट डिवीजन की है और most likely for the number one contender, जहां पर Robert whittaker की फाइट होने वाली है khamzat chimaev के साथ। ये एक और ऐसी फाइट है जो मुझे लगता है एक बहुत ज्यादा क्लोज फाइट है और कोई भी इस फाइट को विन कर सकता है, जहां पर एक साइड है Robert whittaker जो इस डिवीजन का फॉर्मर चैंपियन रह चुका है, उसने सारे बेस्ट फाइटर्स के साथ फाइट कर ली है, उसके पास बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है। वेयरएज दूसरी साइड khamzat chimaev है जो जरा भी केयर नहीं करता कि उसका ओपोनेंट एक्सपीरियंस्ड है या फिर न्यू है, वो फर्स्ट राउंड में one of the most powerful fighters में से एक है, जहां पर फाइटर जो भी हो वो उसे ग्राउंड में लेके जाने वाला है। अब khamzat chimaev एक अनडिफीटेड फाइटर है, बट वो काफी टाइम से बहुत ही कम फाइट्स कर रहा है ड्यू टू हेल्थ प्रॉब्लम्स। तो अगर khamzat chimaev को इस फाइट में रिंग रस्ट हुई तो ये उसके लिए बहुत टफ फाइट बन जाएगी। अब टू बी ऑनेस्ट मुझे नहीं लगता कि मुझे इस फाइट में ज्यादा कुछ एक्सप्लेन करने की जरूरत है, क्योंकि पिक्चर सबके सामने बिल्कुल क्लियर है कि अगर तो फाइट अर्ली स्टॉप होती है तो khamzat chimaev इस फाइट को विन करने वाला है, वेयरएज अगर फाइट लेटर राउंड्स में जाती है तो मोस्ट लाइकली वहां पर Robert whittaker फाइट को विन करेगा। अब वैसे तो Robert whittaker भी अर्ली फाइट को फिनिश कर सकता है, उसकी लास्ट फाइट में हम ये चीज देख चुके हैं। वेयरएज who knows khamzat chimaev ने भी अपने कार्डियो को बहुत इंप्रूव कर लिया हो और वो भी लेटर राउंड में फिनिश या ओवरऑल डिसीजन विन कर ले, बट स्टिल समवट नैरेटिव यही रहने वाला है कि khamzat chimaev को अर्ली फाइट को फिनिश करना पड़ेगा, वरना वो राउंड थ्री ऑनवर्ड्स टायर्ड होने वाला है और फिर Robert whittaker फाइट को पिक कर लेगा। वेयरएज Robert whittaker की बात करें तो उसे अर्ली khamzat chimaev के टेक डाउन्स को सर्वाइव करना है, उसे कैसे भी करके सबमिट या फिर नॉकआउट नहीं होना है और फिर उसके बाद वो लेटर राउंड्स में फाइट को विन कर सकता है। दोनों फाइटर्स की वीकनेस बिल्कुल हमारे सामने, जहां पर बेशक ऑन पेपर Robert whittaker बहुत ज्यादा टेक्निकल फाइटर है, उसकी स्ट्राइकिंग काफी बेटर है, उसका टेक डाउन डिफेंस इस डिवीजन में वन ऑफ द बेस्ट है, बट एक बहुत बड़ी वीकनेस Robert whittaker की है कि उसकी चिन अब ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं बची है। Robert whittaker ने अपने करियर में बहुत ज्यादा फाइट्स किए हैं, उसने बहुत ज्यादा बीटिंग भी ली है और इसीलिए अब उसकी चिन इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं बची है, जहां पर बहुत सारी फाइट्स में वो रॉक हो जाता है और सारे लोग बात कर रहे हैं khamzat chimaev की ग्रैपलिंग को लेकर, बट काफी लोग ये बोल रहे हैं कि khamzat chimaev ने इसी वेट डिवीजन में जेरल्ड मर्शार्ट को वन पंच से नॉकआउट किया था। दूसरी side clear weakness khamzat chimaev की भी है, जहां पर उसकी भी कपल ऑफ फाइट्स में हम देख चुके हैं कि अगर फाइट फर्स्ट राउंड या फिर सेकंड राउंड के बाद जाती है तो वो बहुत जल्दी गैस आउट होने लग पड़ता है और उसकी फिर स्ट्राइकिंग, उसकी जो मूवमेंट है, जितनी वो पावर से टेक डाउन करता है वो सारा ही एकदम से ड्रॉप हो जाता है। जहां पर फर्स्ट राउंड में तो वो एक एब्सोल्यूट एनिमल है, वो फॉर श्योर किसी भी फाइटर को बीट कर सकता है, बट लेटर राउंड्स में इसका कंप्लीट ऑपोजिट होता है। तो ये सारा देखकर अगर प्रिडिक्शन दूं तो काफी क्लोज वे से इस फाइट में मेरी प्रिडिक्शन है Robert Whittaker to win by late round knockout. अब अगर khamzat chimaev फर्स्ट या फिर सेकंड राउंड में फाइट को फिनिश कर देता है तो वेल एंड गुड, मुझे भी लगता है कि वो फाइट को फिनिश कर सकता है, बट जब ओवरऑल फाइट को देखने की बात आती है तो डेफिनेटली हमजात रॉबर्ट को फर्स्ट राउंड में ग्राउंड में लेके जाने वाला है। बट मुझे ऐसा लगता है कि एक्सपीरियंस की वजह से रॉबर्ट whittaker फर्स्ट राउंड को सर्वाइव कर लेगा और फिर उसके बाद सेकंड राउंड के लेटर एंड में हम देखने लग पड़ेंगे कि रॉबर्ट whittaker थोड़ा सा मोमेंटम गेन करने लग पड़ा है और यही मोमेंटम उसका थर्ड राउंड, फोर्थ राउंड और अगर फाइट लास्ट राउंड में जाती है तो फिफ्थ राउंड में भी रहने वाला है। बट khamzat chimaev हमें गैस आउट होता हुआ दिखेगा, जहां पर फिर हमें one of the best blitz में से एक रॉबर्ट whittaker का वो वन टू पंच कॉम्बिनेशन का ब्लिट्स देखने को मिलेगा या फिर वन टू पंच कॉम्बिनेशन के साथ वो राइट हेड किक देखने को मिलेगी। और ऐसे ही कुछ कॉम्बिनेशन से मुझे लगता है कि फोर्थ या फिर फिफ्थ राउंड में रॉबर्ट whittaker फाइट को फिनिश कर देगा। ये फाइट बहुत ही ज्यादा टच एंड गो है, बट मैं स्टिल एक्सपीरियंस के साथ जाने वाला हूं। और वैसे भी अभी कोई भी नहीं जानता कि khamzat chimaev इतनी ज्यादा इलनेस के बाद कितना ज्यादा बेटर हो गया है। डेफिनेटली वेट कट भी उसका बहुत ब्रूटल रहता है और सबसे बड़ा क्वेश्चन तो यही है कि क्या वो फाइट में बहुत ज्यादा एग्रेसिव आकर एकदम से फाइट को फिनिश करने का देखेगा, क्योंकि ऐसा करने पर बहुत बड़ा रिस्क है, या फिर वो अपने गेम प्लान को चेंज कर कर बहुत ही ज्यादा काम और लो आउटपुट के साथ फाइट करेगा। बट फिर यहाँ पर एक और रिस्क आ जाता है कि स्टार्टिंग से ही रॉबर्ट whittaker ज्यादा टेक्निकल रहने की वजह से पूरी फाइट में हमजात को आउट स्ट्राइक ना कर दे, तो इसीलिए रॉबर्ट की चेन वीक है तो वो डेफिनेटली नॉकआउट हो सकता है। बट khamzat chimaev की काफी ऐसी वीकनेस है जिनके अभी तक हमें आंसर्स नहीं पता है, तो इसीलिए ऑन पेपर सब कुछ देखने की वजह से मैं पिक कर रहा हूं Robert Whittaker to win by late round finish. और अब सबसे एंटिसिपेटेड फाइट की बात करते हैं, यानी कि UFC 308 की मेन इवेंट फाइट जो फेदरवेट डिवीजन की होने वाली है, जहां पर ilia topuria फाइट करने वाला है max holloway के साथ। अगेन ये एक और ऐसी फाइट है जहां पर कोई भी कॉन्फिडेंटली ये नहीं बोल सकता कि एक पर्टिकुलर फाइटर विन करने वाला है, बट एक बात श्योर है कि ilia topuria ने जितनी भी ट्रैश टॉक की है, अब टाइम आ चुका है अपनी सारी ट्रैश टॉक को बैक करने का। अब इस फाइट को लेकर भी एक काफी सॉलिड नैरेटिव सेट हो चुका है, जहां पर यह बोला जा रहा है कि क्या ilia topuria अपनी नॉकआउट पावर से max holloway की आयरन चिन को ब्रेक कर पाएगा। अब ये चीज मैं स्टार्टिंग में ही बोल देता हूं कि ये बहुत ज्यादा क्रेजी होने वाला है अगर ilia topuria फर्स्ट राउंड में max holloway की आयरन चिन को ब्रेक करके उसे नॉकआउट कर देता है। बट इसी के साथ कपल ऑफ और चीजें भी बहुत ज्यादा क्रेजी हो सकती हैं, जहां पर क्योंकि ilia topuria की ग्राउंड गेम काफी इंसेन है तो इमेजिन करो सारे लोग सोच रहे हैं कि नॉकआउट होगा, बट वो फर्स्ट राउंड में ही max holloway को सबमिट कर दे। बट इसके ऑपोजिट हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि max holloway के पास आयरन चिन है, बट ये same iron chin Ilia Topuria की नहीं है, जहां पर वो पहले भी फाइट में नॉकडाउन हो चुका है और ये जो नॉकडाउन आया था या फिर जब भी ilia topuria थोड़ा सा हर्ट हुआ है तो हमेशा रहती है लेफ्ट हेड किक जो ilia topuria को थोड़ी सी ट्रबल देती है और max holloway की हेड किक्स काफी अच्छी हैं। तो इमेजिन अगर max holloway यहां पर ilia topuria को फर्स्ट राउंड में या फिर through out of the fight में कभी भी हेड किक से नॉकआउट कर देता है। बट ऑब्वियसली इन सबसे ज्यादा क्रेजी यही होगा कि पहले के ही 10 सेकंड में ilia topuria max holloway को पॉइंट डाउन करता है और वैसे तो मैक्स बोल रहा है कि वो इलिया के साथ ब्रॉल करने में एंगेज नहीं होगा, बट वहां पर हीट ऑफ द मोमेंट में max holloway चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेता है और दोनों पहले के ही 10 सेकंड में ब्रॉल करने लग पड़ते हैं। कभी भी इस फाइट में max holloway को ये चीज नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये एब्सोल्युटली पूरी एडवांटेज देता है ilia topuria को। उसका साइज max holloway से छोटा है, तो जब वो दोनों ब्रॉल करने लगेंगे तो ilia topuria के पंचेस लैंड होने की ज्यादा प्रोबेबिलिटी है, वेरएज मैक्स को शॉर्ट रेंज में अपने पंचेस को लैंड करने में बहुत प्रॉब्लम आएगी और यहां पर मे बी ilia topuria का आ सकता है वो नॉकआउट ब्लो जिससे कि max holloway नॉकआउट हो जाए। अब ये दोनों ही फाइटर्स बहुत ज्यादा सॉलिड फाइटर्स हैं, जहां पर max holloway के बारे में हर कोई जानता है कि उसकी स्ट्राइकिंग बहुत ज्यादा अच्छी है, बट जितना भी हमने ilia topuria से देखा है तो उसकी भी स्ट्राइकिंग बहुत ज्यादा अच्छी लगी है। बट यहां पर एक बहुत बड़ा कैच है कि not only ilia topuria striking कर सकता है बट उसकी ग्राउंड गेम भी बहुत ज्यादा सॉलिड है। हर कोई सिर्फ इसी चीज पे पड़ा है कि क्या ilia topuria max holloway को नॉकआउट कर पाएगा, बट काफी कम लोग ilia topuria की ग्राउंड गेम को लेकर बात कर रहे हैं। जहां पर एक बात मैं बता देता हूं कि अगर ilia topuria का पूरा गेम प्लान ही रहता है कि max holloway को वो टेक डाउन करके ग्राउंड में होल्ड करेगा और बेसिकली फाइट को ग्राउंड फाइट बनाएगा, तो उसके विन करने के चांसेस बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। बट क्योंकि दोनों फाइटर्स के बीच में स्ट्राइकिंग की ही बात हो रही है तो I am not sure fight ground में जाएगी, स्पेशली जब हम ये देखते हैं कि दोनों फाइटर्स क्लेम करते हैं कि वो बेस्ट बॉक्सर्स हैं और दोनों ही फाइटर्स अपनी लास्ट फाइट में नॉकआउट्स करके आ रहे हैं। अब ilia topuria से स्टार्ट करें तो ilia topuria एक काफी टेक्निकल फाइटर है जो स्ट्राइकिंग के साथ साथ ग्राउंड फाइट भी काफी अच्छी करता है। वो अनडिफीटेड फाइटर है, हमेशा देखता है फाइट को फिनिश करने का। और स्ट्राइकिंग की अगर बात करें तो वैसे तो ilia topuria ज्यादा हाई आउटपुट वाला फाइटर नहीं है, बट ये चीज नोटिस करने वाली बात है कि स्लोली स्लोली ilia topuria अपने ओपोनेंट को प्रेशर करता है और जैसे ही वो डिस्टेंस को क्लोज करता है वो काफी पावरफुल पंच कॉम्बिनेशंस को थ्रो करके एकदम से फाइटर के ऊपर जंप इन कर जाता है। और ये सेम हम अलेक्जेंडर की फाइट में भी देख चुके हैं और इन पंचेस में ilia topuria बहुत ज्यादा पावर को पैक करता है। तो बेशक max holloway के पास आयरन चिन है, बट वो भी नहीं चाहेगा कि उसके ऊपर ऐसे पंचेस पड़े। अब दूसरी साइड max holloway जो प्योरली एक मोमेंटम बेस्ड फाइटर है, जहां पर अगर तो max holloway ने स्टार्टिंग में अपने फ्लो को पकड़ लिया तो फिर वो पूरी फाइट में सेम पेस के साथ हाई आउटपुट को शो करते हुए फाइट को विन करने वाला है। ये हम उसकी बहुत सारी फाइट्स में देख चुके हैं, जहां पर max holloway फेदरवेट डिवीजन का एक ज्यादा बड़ा नॉकआउट फाइटर तो नहीं है, बट उसकी जो पंच थ्रो करने की आउटपुट है वो बहुत ही ज्यादा इंसेन है, जहां पर अगर तो ये फाइट लेटर राउंड्स में जाती है तो डेफिनेटली ilia topuria हमें थोड़ा सा स्लो डाउन होता हुआ दिखेगा, बट max holloway पूरी फाइट में सेम पेस के साथ फाइट कर सकता है। तो इसीलिए जितनी ये फाइट लेटर राउंड्स में जाएगी उतने ज्यादा मुझे लगता है कि मैक्स के चांसेस इंक्रीज होने वाले हैं। बट अगेन मैं यहां पर बोलूंगा कि अगर ilia topuria डिसाइड करता है कि वो फाइट को ग्राउंड में लेके जाएगा तो max holloway का टेक डाउन डिफेंस इतना भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। या हमें याद रखने की जरूरत है कि max holloway एक प्योर स्ट्राइकर है, तो अगर ilia topuria उसे ग्राउंड में लेके जाता है तो फिर इलिया के विन करने के चांसेस बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। और इसीलिए इस फाइट में मेरी प्रिडिक्शन है Ilia Topuria to win by decision. To be honest मैं इस फाइट को थोड़ा सा डिफरेंट वे से सोच रहा हूं, जहां पर काफी लोग यही सोच रहे हैं कि ilia topuria के पास पहले दो राउंड्स हैं जहां पर वो max holloway को नॉकआउट कर सकता है या फिर उसके बाद max holloway इस फाइट में टेक ओवर करने वाला है। बट पता नहीं क्यों मुझे नहीं लग रहा कि ilia topuria max holloway को नॉकआउट कर पाएगा। अब डेफिनेटली उसके पास पावर है, बट max holloway के पास वो आयरन चिन है और ये आयरन चिन मुझे लगता है स्टिल होल्ड करने वाली है। इसीलिए मेरी ओपिनियन में हम यहाँ पर ilia topuria को ग्राउंड फाइट करते हुआ देखेंगे और बेसिकली वो अपनी फाइटिंग को मिक्स करने वाला है। जहां पर एक और बात नोटिस करने वाली है कि max holloway शॉर्ट फाइटर्स के साथ इतना बेटर परफॉर्म नहीं करता है और यहां पर इलिया भी एक शॉर्ट फाइटर है, तो इसीलिए जैसे हमने अलेक्जेंडर के साथ देखा था max holloway यहां पर वाइड स्टांस को लेके आने वाला है। तो जैसे वहां पर अलेक्जेंडर को बहुत ज्यादा सक्सेस मिली थी लेग किक्स को थ्रो करके, तो एग्जैक्ट सेम वे से मुझे लगता है कि ilia topuria भी लेग किक्स को थ्रो करने वाला है और उसके पास वो बहुत अच्छी रेसलिंग भी है जिससे कि वो max holloway को बीच बीच में टेक डाउन करके भी फाइट को ग्राउंड में लेके जा सकता है। और ओवरऑल जैसे अलेक्जेंडर ने फाइट को विन किया था वैसे ही मुझे लग रहा है कि ilia topuria अपनी फाइट को विन करेगा बाय डिसीजन। मैक्स को फॉर श्योर यहां पर देखना होगा कि वो ilia topuria को डिस्टेंस क्लोज नहीं करने दे। अब दोनों की रीच एग्जैक्टली सेम है, बट क्योंकि max holloway एक टॉल फाइटर है तो वो थोड़ा सा बेंड होकर अपनी रीच को एक्सटेंड कर सकता है और यही करते हुए उसे इलिया को डिस्टेंस में रखना है अपने जैब को लगातार थ्रो करते हुए, but at the same time उसे ये करते हुए केयरफुल भी रहने की जरूरत है कि अगर ilia topuria अपने पंच कॉम्बिनेशन से उसके ऊपर रश कर जाता है तो फिर उसे बैकआउट होना पड़ेगा। max holloway के अगेंस्ट पिक करना काफी डिफिकल्ट चॉइस है क्योंकि लास्ट फाइट में मैंने max holloway को पिक किया था। max holloway एक काफी अच्छा फाइटर है, मुझे काफी अच्छा लगता है, but on paper Ilia Topuria के पास बहुत सारे वेपन्स हैं जिससे कि वो max holloway को बीट कर सकता है और यही मुझे लग रहा है कि दोनों के बीच में मेन डिफरेंस रहने वाला है, जहां पर may be Max Holloway last के राउंड्स को विन करे but overall Ilia Topuria fight को विन करने वाला है। और इसीलिए मैंने यहां पर ilia topuria को पिक किया है डिसीजन विन करने के लिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि max holloway नॉकआउट होने वाला है, बट फीलिंग आ रही है कि वो ओवरऑल फाइट में बीट होने वाला है। सो दैट्स इट गाइस, ये थी पूरी prediction video. What do you guys think about this? तुम्हारी इसमें क्या पिक्स हैं? Do let me know in the comments और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।